Hello everyone, welcome to my channel. तो आज की जो मेरी रेसिपी है वो है kasrod का अचार। ये पहाड़ी वेजिटेबल है, पहाड़ों में ही मिलती है और इसका मिलने का सीज़न होता है मई के एंड में ये मिलना शुरू हो जाती है और जून तक ये मिलती है। और ये बहुत ही हेल्दी और टेस्टी वेजिटेबल है। आप इसे सब्जी भी बना सकते हैं और अचार भी बना सकते हैं। और हिमाचली फेमस डिश इसका मदरा, वो भी इससे बनता है। तो आज मैं इसका पिकल बना रही हूँ। मैंने इसे अच्छे से क्लीन कर लिया था और कट करके अब मैं इसे कुकर में ऐड कर रही हूँ। ये बहुत ही क्विक है, आप आराम से इसे बना सकते हैं। तो मैंने धो के इसे अब कुकर में डाल के इसे एक सीटी लगवाऊंगी। ये डिपेंड करता है कि आपकी जो kasrod है, जिसे हम लुंगड़ू भी कहते हैं, कितनी पुरानी है या फ्रेश है। अगर फ्रेश है तो आपको इसे एक सीटी ही लगवानी है और पुरानी है तो ये थोड़ी हार्ड हो जाती है तो इस आप इसे दो सीटी लगवा सकते हैं। और इसमें पानी ऐड नहीं करना है, इसे ऑयल के साथ ही स्टीम करना है। और जब आपने इसे कुकर में गैस के ऊपर रखा हो कुकर को, तो हाथ से थोड़ा हिलाते रहना है ताकि ये नीचे ना चिपके और जले ना। तो आप देख सकते हैं ये अच्छे से गल गई है और इसमें हल्का पानी है अभी। तो अगर हम पानी के साथ पिकल को मिक्स करेंगे मसालों के साथ, वो जल्दी ख़राब हो जाएगा। तो हम इसे अब एक धूप लगाएंगे। आपको बहुत तेज़ धूप में इसे रखना है ताकि इसका जो पानी है अच्छे से सूख जाए। आप देख सकते हैं मैंने दिन भर धूप लगाने के बाद अब इसे लेके आई हूँ। तो मैंने इसमें प्रा, इसको प्रात में ही सुखाया था जिसमें मैं इसे आराम से मिक्स कर सकूँ। और आप देख सकते हैं इसका पानी सारा सूख गया है और इसमें अब ऑयल नीचे जो मैंने डाला था वो सारा निकल के अलग हो गया है। अब मैं इसमें मसाले ऐड कर रही हूँ क्योंकि ये ठंडी हो गई है धूप से निकाल के जब मैंने रखा था इसे। इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग मैं इसमें अचार सॉरी नमक डाल रही हूँ। और पिकल में आप जानते होंगे नमक हमेशा ज़्यादा ही डाला जाता है ताकि ये ख़राब ना हो। तो और मैं इसमें रेड चिली पाउडर यूज़ कर रही हूँ और हल्दी। इसमें ज़्यादा कुछ भी नहीं डालना है जिससे कि चांसेस बढ़ जाएं कि हमारा जो पिकल है वो ख़राब हो जाए। तो इसलिए बस यही मसाले हमें इसमें ऐड करने हैं। और साथ में इसमें हमें डालना है राई पाउडर। हमें इसमें किसी भी तरह का और कोई खट्टा ऐड नहीं करना है, ये ऐसे ही बहुत टेस्टी लगता है। आप इसे ज़रूर एक बार बना के देखिएगा। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी राई पाउडर। आप आराम से बाज़ार में जाके राई पाउडर ले सकते हैं और अगर आपके पास घर पे ही राई है तो आप उसे भी पीस के यूज़ कर सकते हैं। बस मैं इसमें राई पाउडर डाल रही हूँ। मैं बहुत कम क्वांटिटी में बना रही हूँ पिकल, तो आप मैं उसी हिसाब से ऐड कर रही हूँ अपने अंदाजे के हिसाब से। तो आप भी अपने उसी हिसाब से जितनी क्वांटिटी में आप पिकल बना रहे हो तो आप वैसे ही इसमें मसाले ऐड कर सकते हैं।
तो अब मैं इसमें मिक्स कर दिए लेकिन अब मैं इसे जो है एक बॉक्स में या जार में अभी इसमें ऐड नहीं करूँगी, इसे मिक्स होके रहने दूँगी पूरी दिन, जो एक दिन में ऐसे खुला रहने दूँगी इसको, ताकि इसमें मसाले जो हैं अच्छे से मिक्स हो जाएं और कोई पानी की कोई गुंजाइश ना रहे। अब मैं इसे एक कंटेनर में ऐड कर दूँगी। आप देख सकते हैं ये बहुत ही यमी और टेस्टी लग रहा है। Thank you so much for watching.